नमस्कार सनातन टाइम्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है स्मार्टफोन यूजर्स के लिए एक बहुत ही जबरदस्ट और बड़ी खबर है आज हम आपको अपने इस वीडियो में एक ऐसे रिचार्ज प्लान के बारे में बताने वाले हैं जी हाँ आप बिल्कुल सच सुन रहे हैं दरसल स्मार्टफोन यूजर्स को हर महीने अपने फोन को रिचार्ज करना पड़ता है सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि वो बात करना चाहते हैं या फिर नेट का इस्तेमाल करना चाहते हैं इसलिए भी कराना पड़ता है क्यूंकि उन्हें अपने नंबर को एक्टिव रखना होता है ताकि incoming calls आ सके लोग उनको phone कर सके ऐसे में आपको हर महीने देड़ सो से दो सो तीन सो और करीबन हजार रुपए तक भी खर्चा करना पड़ जाता है लेकिन आज हम आपको एक ऐसे प्लान के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें महज आप दो सो पचीस रुपए में unlimited validity पा सकते हैं जी हां lifetime की validity पा सकते हैं दोस्तों इंडियन मार्केट में अगर हम सबसे जादा प्रच्रित टेलिकॉम कमपनियों की बात करें तो इसमें Jio और Airtel का डाम सबसे उपर आता है हर घर में आपको Jio और Airtel users मिल ही जाएंगे भारत में इन दोनों कमपनियों को टकर देने के लिए अब MTNL ने हाली में अपने कई नए प्लांस को इंडियों किया है कमपनियों का मानना है कि इन प्लांस की वज़ा से देश में Jio और Airtel की राज को खत्मे किया जा सकता है साथी रिचार्ज कराते समय ग्रहाकों के जेब पर पढ़ने वाले असर को भी कम किया जा सकता है जिसके बाद MTNL ने नी टेल में जानते हैं बता दे कि MTNL का ये प्लान केवल Jio और Airtel को ही नहीं बलके देश के अपने BSNL को भी टक कर देने के लिए लाय गया है बता दे कि MTNL के 225 रुपए के पैक से रिचार्ज कराने पर आपको कॉलिंग के लिए 100 मिनट्स दिये जाएंगे कॉलिंग चा कालिंग की फैसलेटी ही नहीं बलके मैसेज और डेटा भी दिया जाएगा MTNL के 225 रुपए के प्लान में लोकल SMS 50 पैसे, 1.5 रुपए नेशनल SMS और 5 SMS भीजने पर 4 रुपए चार्ज किया जाएंगे इंटरनेशनल की बात करें तो इसके लिए आपको प्रती MB 3 पैसे लगेंगे MTNL ने जिस प्लान को इंटर्डूस किया है फिलाल उस तरह का प्लान किसी भी और कंपनी के पास मौझोद नहीं है आप सब जानते ही होंगे इन में से कोई भी कंपनी आपको lifetime validity नहीं देती है इतने कम क्रीमत पर lifetime validity और benefits को देखते हुए अंदाजा लगाया जा सकता है कि MTNL के इस प्लान को लोग काफी पसंद करेंगे और इसका इस्तेमाल भी करेंगे ऐसे में अब आप MTNL को secondary sim के तोर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं